शुरू करते हैं Worksheet no. 1। ये वर्कशीट आपकी, अ, सेवन, एट्थ क्लास की है। इसके अलावा सिक्स, सेवन्थ, एट्थ की जो बाकी भी आई हैं वो सारी मैंने अलग-अलग बना दी हैं, ठीक है। तो आप लोग इसे देख सकते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, जो भी है आपका सब फटाफट लिख लेंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप अच्छे अच्छे से लिख लेंगे, डेट, क्लास, अपना नाम, अपने क्लास टीचर का नाम, सब कुछ लिख लेंगे। चलिए देखते हैं। तो आज हमें पढ़ना क्या है। ये आपका इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में आई है, ये साइंस की वर्कशीट है तो मैं दोनों में बना रही हूँ, आप लोग ले लेंगे। माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है। वन डे इन क्लास, एक दिन क्लास में टीचर आस्क, टीचर ने कहा student to make a list of food items they love to eat, ठीक है। यानी टीचर ने कहा क्लास में बच्चों से कि आप लोग उस चीज़ की लिस्ट बनाओ जो आपको खाने में बहुत ज़्यादा पसंद है। पिंकी राइट, अब पिंकी एक लड़की है, उसने क्या लिखा, idli, dosa, chole bhature, curd, dhokla, cheese, sandwich and chocolates, इतनी ढेर सारी चीज़ें उसने लिख दी, ठीक है। अब क्या हुआ, जब टीचर ने ये कहा तो उसने सारी चीज़ें लिख दी। अब टीचर ने क्या कहा, when the teacher looked at her list, जब टीचर ने उसकी लिस्ट देखी, शी स्माइल्ड एंड सेड, वो मुस्कुराई और उन्होंने कहा, it seem you like all the products made with the help of micro organism, यानी जो भी फूड्स तुम्हें पसंद है, तुम्हें पता है ये सारे फूड्स जो है माइक्रो ऑर्गेनिज्म की हेल्प से बनते हैं। Pinky could not resist herself, वो अपने आप को नहीं समझा पा रही थी, वो समझ नहीं पा रही थी कि क्या है ये। एंड आस्क, उसने बोला व्हाट आर ऑर्गेनिज्म, यानी ma'am what are micro organism, micro organism है क्या, मैं नहीं समझ पा रही हूँ कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या है, ठीक है। अब मैम ने क्या कहा, micro organism are very tiny living organism, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो बहुत छोटे-छोटे जानदार चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा छोटी हैं, जो हम अपनी नेक्ड आइज यानी अपनी खुली आंखों से नहीं देख सकते। अब फिर आप मजाक मत बनाइएगा कि मैम खुली आंखों से नहीं देख सकते, कि आप बंद से देखेंगे, नहीं, खुली आंखों से नहीं देख सकते का मतलब ये होता है कि हमें उसको देखने के लिए जो आपका माइक्रो ऑर्गेनिज्म का स्पोक, स्कोप होता है ना, माइक्रोस्कोप, उसकी ज़रूरत से देखना पड़ता है, ठीक है। चलिए आगे क्या लिखा है मैम ने देख लेते हैं। तो इनकी मैम ने कहा, हाँ, they are so small that we need a microscope to see them, यानी कि वो बहुत ज़्यादा छोटे हैं जिनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है। दैट्स वाई, ऐसा क्यों, दे आर कॉल्ड माइक्रोब्स, इसीलिए उन्हें माइक्रोब्स कहा जाता है और माइक्रो ऑर्गेनिज्म कहा जाता है। द टीचर रिप्लाइड, टीचर ने उसको जवाब दिया, क्या जवाब दिया, Pinky still had doubt in her mind, मतलब बोलते क्या अब भी आपके दिमाग में कोई डाउट है। She again asked, are all the foods product in my list made up one of organism only. बच्चे ने पूछा क्या मैम एक बात बताइए, मैंने जितने भी फूड की लिस्ट बताई है तो क्या वो सारी एक ही चीज़ के ऑर्गेनिज्म से बनती हैं या कुछ अलग-अलग ऑर्गेनिज्म भी हैं, ठीक है ना। तो मैम ने क्या जवाब दिया, teacher, the teacher smiled and said, फिर टीचर मुस्कुराई और उन्होंने कहा नो, They are various type of micro organism around us, यानी नहीं ऐसा नहीं है, हमारे इर्द गिर्द अलग अलग टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जिनसे ये सब चीज़ें बनती हैं। They are four types of bacteria, जिसमें चार टाइप के बैक्टीरिया हैं। कौन सा? फंगी, प्रोटोजा एंड एल्गे। ठीक है, टाइप्स ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म यहाँ देखिए आपको दे रखा है, तो ये देखिए आपको दे रखा है, पहला क्या है आपका बैक्टीरिया, प्रोटोजा, फंगी और उसके बाद एल्गे। ठीक है, virus are also micro microbes, यानी कि इन्होंने कहा कि वायरस भी एक माइक्रोब्स है, but they but are different from other micro organism, लेकिन ये दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म से अलग होता है। Covid nineteen is a type of virus responsible for corona now a day, यानी कोविड नाइन्टीन जो है ये भी एक वायरस है जो आपको क्या बना, क्या, कौन सी प्रॉब्लम की तरफ ले जा रहा है, कोरोना की तरफ ले जा रहा है रोज़ ब रोज़। ठीक है, तो अब आपको मैं उम्मीद करती हूँ ये समझ में आ गया होगा पैराग्राफ। कुछ वीडियोस मैंने बहुत स्पीड में बना दी हैं, थोड़ी मैं बीमार भी थी इस वजह से तो थोड़ा स्पीड में बनाना पड़ा, लेकिन मैंने ये आसान से बनाई है ताकि आप लोग अच्छे से समझ सके। चलिए तो शुरू करते हैं। अब आपका लिखा है कि आपको चेक योर सेल्फ, अपने आप को सेल्फ चेक करना है कि क्या है, हम आंसर दे सकते हैं या नहीं। तो पहला क्वेश्चन है what are micro organism, micro organism क्या है? Name the different types of micro organism, different type of micro organism के नेम लिखिए। चलिए तो हम इसका आंसर देख लेते हैं, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। इसका आंसर क्या लिखेंगे, तो देखिए सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म और माइक्रोब्स आर माइक्रोब्स ऑर्गेनिज्म, यानी कि ये एक बहुत छोटे जानदार कीड़े हैं दैट एग्जिट्स यूनिसर्कुलर, ये यूनिसर्कुलर होते हैं, मल्टी सर्कुलर भी होते हैं और सेल क्लस्टर भी होते हैं। ठीक है, तो मैंने बहुत छोटी सी डेफिनेशन लिख दी है। इसके बाद इन्होंने बोला है कि उसके टाइप्स कितने हैं, वो कितने प्रकार के होते हैं, तो मैंने यहाँ लिख दिया देखिए आपके कि सिक्स मेजर टाइप्स होते हैं, जिसमें आपका एक बैक्टीरिया आता है, ठीक है, आर एच भी आता है, फंगी, प्रोटोजा, एल्गे और इसके अलावा वायरस भी आता है। ठीक है, लेकिन ये सबसे अलग होता है ना, लेकिन मैंने ये सारे लिख दिए, आप चाहे तो आप वर्कशीट में से भी देख के लिख सकते हैं जो आपको बताए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है write any two example of foods product that are obtain with the help of microbes. अब दो ऐसे आपको नाम लिखने हैं प्रोडक्ट्स के जो माइक्रोब्स की हेल्प से बनते हैं। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है the common product obtained by the uses of microbes are curds, dot, toddy, cheese etcetera. यानी कि देखिए इन्होंने दो बोले हैं, आप सिर्फ कर्ड और चीज़ भी लिख सकते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि देखिए कर्ड माने दही, दही भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा ही बनाया जाता है। उसमें पहले एक बैक्टीरिया डाला जाता है जिसके बाद वो दूध को ख़राब करता है और दूध फिर दही में बदल जाता है। ठीक है, इस तरह से चीज़ भी, तो आप ये दो भी लिख सकते हैं, इसके अलावा भी लिख सकते हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अब आपका।
थर्ड क्वेश्चन है फाइंड आउट एंड सर्कल, यानी कि फाइंड आउट करो और सर्कल करो the various type of micro organism in the world grids. World grids ये आपको जो दिया गया है इसके अंदर आपको निकालना है। तो मैंने देखिए फंगी लिख दिया, प्रोटोजा लिख दिया, ठीक है, एल्गे भी लिख दिया और बैक्टीरिया भी लिख दिया। तो चारों लिख दिए जो ऊपर दिए गए। इसके अलावा अगर आपको कोई और सा मिलता है तो आप लोग अंडरलाइन कर लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, write the name of food that you like and most and make your feel happy. आप ऐसे फलों के नाम, कोई भी खाना जो भी आपको पसंद है, फूड माने खाना, चाहे फ्रूट्स हो वेजिटेबल हो कुछ भी हो, फूड है ये, ठीक है, जो भी आपको पसंद है आप लिखें, जो आपको बहुत ज़्यादा खुश करते हैं। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। अब इन्होंने बोला कि आप अपनी फेवरेट चीज़ लिखें, तो अब मुझे तो चॉकलेट खाना पसंद है, आइसक्रीम खाना पसंद है और कैंडी खाना पसंद है, तो मैंने तो ये तीन लिख दिए। अब आपको जो भी पसंद है, ऊपर भी लिस्ट दी गई है, उसमें से अगर आपको कुछ पसंद है तो आप वो भी लिख सकते हैं, और अगर उसमें से नहीं पसंद है तो जो ये मैंने बताया आप ये भी लिख सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.